Hello friends, welcome to my channel. आज हम बहुत ही टेस्टी और मसालेदार खिचड़ी बनाने वाले हैं और इसे बनाने का तरीका बिल्कुल अलग है। खिचड़ी बनाने के लिए हमने तीन कटोरी चावल और एक कटोरी मूंग दाल को पहले मिक्स करके अच्छी तरह से दो पानी से धो लिया है। इसके अलावा यहाँ मैंने तीन बड़े प्याज, चार टमाटर, इसके साथ ही थोड़ी सी हरी मिर्च और दो आलू को छीलकर कट कर लिया है। इसके साथ थोड़ा सा हरा धनिया और अदरक लहसुन को भी छीलकर बारीक बारीक कट कर लिया है। और मसालों में आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर मैंने लिया हुआ है। और गरम मसाले में मैं बादशाह का गरम मसाला इस्तेमाल करती हूँ। इसके साथ थोड़ी सी दालचीनी, तेज़पत्ता, लौंग और काली मिर्च ले ली है। और जो एक स्पेशल चीज़ है वो है कटोरी भर के मलाई। इससे खिचड़ी का स्वाद बहुत ही बढ़ जाता है। खिचड़ी को बघारने के लिए यहाँ डेढ़ चम्मच भर के मैंने तेल लिया हुआ है और इसे मैंने एक लोहे की कढ़ाई में डाल दिया है। गैस को तेज़ आंच पर रखना है और जैसे ही तेल गर्म हो जाए हमें राई इसमें डाल देनी है। जैसे ही राई चटकना बंद हो जाए तब हमें इसमें जीरा डाल देना है। यहाँ मैंने डेढ़ चम्मच राई और डेढ़ चम्मच जीरा डाला हुआ है। इसके बाद हमें दालचीनी को भी इसमें डाल देना है और इसके तुरंत बाद ही काली मिर्च और लौंग को भी हमें इसमें डाल देना है और तेज पत्तों को भी डाल देना है। और इसके तुरंत बाद ही अदरक लहसुन जो हमने कट करके रखी हुई थी इसे भी डाल देना है और इसे थोड़ा सा भूनने के बाद हरी मिर्च को डाल देना है और इसके बाद प्याज को भी हमें डाल देना है। अब ये जो मसाला है इसके हिसाब से एक चम्मच नमक लगेगा और तीन कटोरी चावल और एक कटोरी मूंग दाल, इसका चार चम्मच यानी टोटल पाँच चम्मच मैं यहाँ नमक डाल रही हूँ। प्याज के साथ नमक डाल देने से प्याज जल्दी भुन जाता है और अच्छा भुन जाता है। जब प्याज का रंग सुनहरा हो जाए तब इसमें हमें टमाटर डाल देने हैं और जब टमाटर हल्के से गल जाएं तब हमें इसमें मसाले डाल देने हैं। यहाँ मैं थोड़ा सा कढ़ी पत्ता डाल रही हूँ इसमें और कढ़ी पत्ता डालने के बाद मिर्च, धनिया पाउडर और हल्दी पाउडर भी डाल देना है। मसालों के साथ ही जो हमने आलू काट कर रखा था वो भी हमें डाल देना है और इसे कुछ देर तक भूनना है। इसके बाद धनिया पत्ती भी हमें डाल देनी है और मसाले को कुछ देर तक और भूनना है तब तक जब तक किनारी में से तेल ना छोड़ने लगे। अब इसके बाद हमें इसमें पानी डाल देना है। इन मसालों का एक गिलास पानी, तीन गिलास पानी चावलों का और एक गिलास पानी एक कटोरी मूंग दाल का। इस हिसाब से हमें पाँच गिलास पानी डाल देना है। पानी डालने के बाद एक चम्मच गरम मसाला डाल देना है और जो मलाई थी वो भी हमें इसमें डाल देनी है।
यहाँ मैंने पूरी एक कटोरी मलाई इसमें डाली हुई है, आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हमें कुकर में दाल और चावल जो हमने धोकर रखे हुए थे उसे डाल देना है और इस पानी को भी हमें कुकर में डाल देना है। कुकर में डाल देने से पौष्टिकता बनी रहती है और चावल बहुत ही अच्छी तरह से पक जाते हैं। अब कुकर को हमें गैस पर चढ़ा देना है, आँच को तेज़ रखना है, गैसकेट और सीटी अच्छी तरह से लगानी है। गैस की तेज़ आंच पर हमने एक सीटी बजने दी, इसके बाद आंच को धीमी कर दिया और दो सीटियाँ और बजने दी हैं। इससे ये खिचड़ी बहुत ही अच्छी तरह से पक जाती है और खाने में ये बिल्कुल मक्खन जैसी लगती है। अक्सर कढ़ी ना हो तो खिचड़ी खाई नहीं जाती, लेकिन ये खिचड़ी आप मुंह में डालेंगे और बिल्कुल घुलने लगेगी। इसी तरह की और भी टेस्टी रेसिपीज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें।